तीन सौ दिन बार इस्राइल का बदला पूरा इस्राइल ने आखरकार हमास से साथ अक्टूबर के नरसंगार के मास्टर माइंड हमास चीफ इस्राइल हानिया को इस्राइल ने वहां मारा जो जगह है उसके लिए दुनिया में सबसे सुरक्षित थी तेहरान में इस्राइल का आउपरेशन इंतकान हमास चीफ इस्राइल हानिया को इस्राइल ने गाजा, फिलिस्तीन, कतर या फिर सीरिया में नहीं बलकि उसे मोसाद ने इरान की राजधानी तेहरान में मारा और ऐसा करके इस्राइल ने पूरी दुनिया को दो संदेश दिये पहला संदेश ये कि इस्राइल के दुश्मन के लिए पूरी धरती में कोई जगह सुरक्षित नहीं दुजरा संदेश ये, दुश्मन से बतला लेने में मोसाद से खतरनाक एजेंसी पूरी दुनिया में नहीं इस बतले के साथ ही इस्राइल ने पूरी दुनिया को बता दिया कि वो अपने दुश्मनों को न भूलता है और ना ही माफ करता है दुनिया हैरान इरान में कोहरान इसराइल ने अपने सबसे बड़े दुश्मन को मार गिराने के लिए मौका भी ऐसा चुना जब इस्माइल हानिया इरान के नए राष्टपती मसूद पिजेश्क्यान के शपत समारोह में शामिल होने के लिए पहुचा था यानि इसराइल का शैतान कहे जाने वाला हानिया इरान का राष्ट्रिय महमान था और वो इरान की राष्धानी तहरान के जिस घर में रुका था वही उसकी एक गार्ड समेथ हत्या कर दी गई वीडियो ने कराई हानिया के हत्या हानिया के हत्या की कहानी तो और भी चौकाने वाली है 30 जुलाएं यानि कल हानिया तेहरान में था इस दोरान हानिया ईरान के सुप्रीम लीडर अयातुल्लाχाम ने इसे मिला था दोनों के इस मुलाकात का एक वीडियो भी सामने आया था माना जा रहा है के इसी वीडियो से इस्राइली खुफिया एजेंसी मुसाद को उसके ठिकाने का सुराग मिला हानिय के अलावा इस्राइल का दूसरा निशाना बना हिज्बुल्ला के टॉप कमांडर फाउत शुकर उसे इस्राइलने लिबनान कि राज़ाई बेरूत में मार कराया अ ध्युक्त हमांस के टॉप कमांडर के राद पूरा मुसलिम वर्ड ह coping ए रान है इरान ने इस स्माइल हानिया की हत्या पर हमास, फिलिस्तीन और पूरे मुस्लिम वर्ड के लिए समवेदना व्यक्त की है लेकिन इरान ने अभी तक इस बात की कोई जानकारी नहीं दी कि तेहरान में हानिया की हत्या कैसे हुई हानिया की हत्या के बाद इरान में प्रदोशन शुरू हो गए है वहीं हमास ने कहा है कि इसराइल ने टारगेटेट मिसाइल हमले के जरिये हानिया की हत्या की और हमास इस हत्या का भयानक बदला लेगा हुआए सबस्द्दस का बाद धुर ओार कि रहा ही बस्त dessa ला Χाुआने का ए hुआ त Сп अ